Hello learners, welcome to this video. आज के इस वीडियो में मैं आपको Cauchy's integral formula पर बेस्ड एक question बताने जा रही हूँ। इससे पहले इसी सेम फॉर्मूले पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस आपको बताए हैं, कुछ वीडियोस मैं बना चुकी हूँ और अब इस question को मैं बताने जा रही हूँ जिसमें आपको क्लियरली मेंशन्ड है कि इवेल्युएशन आपको Cauchy's integral formula का यूज़ करके करना है। ये question usually residue theorem से पूछा जाता है, बट यहाँ पर हमें इसे Cauchy's integral formula से करना है। Cauchy's integral formula के लिए यहाँ पर डिनोमिनेटर जो है इक्वल टू 0 करेंगे तो यहाँ तीन पॉइंट हमें मिल रहे हैं singular points by using z into z minus 1 into z minus 2 equal to 0, we get singular points z is equal to 0, z is equal to 1 and z is equal to 2। ये तीन पॉइंट मिल रहे हैं और इन पॉइंट्स को हम पॉइंट फॉर्म में xy form में लिख सकते हैं by comparing it by x plus I y, क्योंकि z की वैल्यू x plus I y होती है, तो इसे हम कंपेयर करके 0, 0, 1, 0 एंड 2, 0 लिख सकते हैं। अब यहाँ पर जो सर्कल गिवन है it is mod z is equal to 3/2, 3/2 यानी कि 1.5, ये इसका रेडियस को शो करता है। तो mod z is equal to 3.3 by 2 that is 1.5. It is x square plus y square is equal to 1.5 का square, circle with radius 1.5। तो इसे हम ड्रॉ कर लेते हैं, एक सर्कल ड्रॉ कर लिया, ये इसका ओरिजिन है और यहाँ पर 1.5, 0 और यहाँ पर ये जो पॉइंट है it is -1.5, 0। इस तरह से हमारे पास सर्कल है। अब इसको हमें देखना है कौन कौन से पॉइंट अंदर लाई कर रहे हैं, कौन से बाहर हैं। तो z is equal to 0, एक ये पॉइंट हो गया, 1, 0, तो 1, 0 यहाँ पर आ जाएगा कहीं, टेंटेटिवली 1, 0 हमने यहाँ ड्रॉ कर लिया। Then 2, 0, तो 1.5 रेडियस है तो 1.5 के थोड़ा सा बाहर आ जाए तो यहाँ पर 2, 0 है। तो ये जो मैंने ब्लू से लिखे हैं ये तीन पॉइंट्स हमारे पास हैं और इन तीन में से दो point z is equal to 0 and z is equal to 1 lies inside C। ये जो क्लोज कर्व है ये C है और इसके अंदर ये पॉइंट लाई कर रहे हैं, और जबकि जो point z is equal to 2 है is outside the curve C। अब यहाँ पर हमें कॉशीज थ्योरम और Cauchy's integral formula दोनों को यूज करना होगा। Cauchy's integral formula में जब भी कभी ज़रूरत पड़े Cauchy's theorem, Cauchy's Goursat theorem, जिस पर मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। वो एवरीवेयर analytic function के लिए integral C f z d z को ज़ीरो कर देती है। तो यहाँ पर जो एक्सप्रेशन है उसे सबसे पहले हमें पार्शियल फ्रैक्शन यूज़ करते हुए सिंप्लीफाई करना है। तो using partial fractions we can write 4 minus 3z upon z into z minus 1 into z minus 2 is equal to, सभी लीनियर फैक्टर्स हैं इसलिए a upon z plus b upon z minus 1 plus c upon z minus 2, इस तरह से हम लिख सकते हैं। इसका LCM ले लेंगे तो डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएगा, तो a into यहाँ से z, z minus 1 और z minus 2 आ जाएगा। इसमें z minus 1 है तो b के साथ में z और z minus 2 आ जाएंगे। Then c के साथ में z minus 2 है तो z और z minus 1 बचेंगे। बाकी जो डिनोमिनेटर है वो कैंसिल आउट हो गया है। और अब हम z की वैल्यू पुट करेंगे by putting z is equal to 1। जैसे ही हमने z को 1 पुट किया तो हमें यहाँ से 1 माइनस 1 0, ये वाला टर्म 0 हो जाएगा, ये वाला टर्म 0 हो जाएगा, और 1 रखने से यहाँ पर b into minus 1 यानी कि माइनस b मिल जाएगा और यहाँ से प्लस का 1 मिल जाएगा, तो b की वैल्यू आ जाएगी माइनस 1। इसी तरह से जब हम z को 0 पुट करेंगे तो 0 से यहाँ 4 मिल जाएगा, ये दोनों टर्म 0 हो जाएंगे। यहाँ पर माइनस 1 इंटू माइनस 2 यानी कि प्लस का 2 आ जाएगा, तो 2a is equal to 4, तो it will imply a is equal to 2। Similarly जब हम z की वैल्यू 2 पुट करेंगे तो यहाँ से 0 आ जाएगा, यहाँ से 0 आ जाएगा और यहाँ से आ जाएगा 2 इंटू 2 माइनस 1 यानी कि 2c, 2c और यहाँ पर आ जाएगा 4 माइनस 6 यानी कि माइनस 2। तो 2c is equal to minus 2, it will imply c is equal to minus 1। तो a b c की वैल्यूज हमारे पास आ गई। तो इस कारण से हम लिख सकते हैं 4 minus 3z upon z into z minus 1 into z minus 2 is equal to a की वैल्यू है 2, तो 2 अपॉन z, b की value minus 1, minus 1 upon z minus 1 and c की वैल्यू माइनस 1, तो minus 1 upon z minus 2। ये सेपरेट हो गया है, तो अब हम इस पर थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं, Cauchy's integral formula and Cauchy's theorem. अब हमारा जो गिवन इंटीग्रल है I, it is integral of this dz, तो हम इसको लिख सकते हैं integral c 2 upon z dz minus integral 1 upon z minus 1 dz and minus integral 1 upon z minus 2 dz। ये सभी क्लोज कर c पर हैं। Now using Cauchy's integral formula. Cauchy's integral formula is integral c function of z upon z minus a dz is equal to 2 pi I into function of a। तो फंक्शन ऑफ z जो है वो न्यूमरेटर होगा और डिनोमिनेटर से हमें जो पॉइंट है वो मिलेगा, a मिलेगा मतलब। तो अकॉर्डिंगली हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो it is equal to, ये जो पहला वाला इसमें 2 कांस्टेंट है तो 2 लिख लेंगे इनटू Cauchy's integral formula से 2 pi I into function of a। यहाँ पर कंपेयर करेंगे तो a के लिए हमारे पास z minus 0 है, इस कारण से यहाँ से a की वैल्यू 0 मिल रही है, इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पर फंक्शन ऑफ 0। दूसरे वाले में z minus 1 है तो इसमें लिखेंगे 2 pi I into function of, यहाँ पर a की वैल्यू है 1, z minus a से कंपेयर किया तो a की वैल्यू है 1, फंक्शन ऑफ 1 माइनस ये जो तीसरा वाला है ये आउटसाइड है, आउटसाइड c के लिए ये जो पूरा फंक्शन है it is function of z। तो अगर पूरा function integral c function of z dz ऐसा आ रहा है और वो आउटसाइड है, it means हमें यहाँ पर Cauchy's integral formula use नहीं करना है, फंक्शन एवरीवेयर एनालिटिक है। तो using Cauchy's Goursat theorem और simply Cauchy's theorem, it will become 0। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा 4 pi I into function of 0। यहाँ पर फंक्शन ऑफ 0 लेना है, यहाँ न्यूमरेटर में हमें कांस्टेंट टर्म है तो जो फंक्शन है वो कांस्टेंट है, तो 1 पर 0 का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसलिए फंक्शन ऑफ 0 रहेगा 1। 2 pi I into again function of 1, और यहाँ भी कांस्टेंट फंक्शन है तो कांस्टेंट फंक्शन, फंक्शन ऑफ 1 रखें, 2 रखें, 3 रखें, 1 की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, वो 1 ही रहेगा। Minus integral C f z d z by using Cauchy's theorem it will become 0। अब हमारे पास आ गया 4 pi I minus 2 pi I, और फाइनली जो सब्ट्रैक्शन है उससे हमें मिल गया है 2 पाई आई, और 2 पाई आई इस क्वेश्चन का आंसर है। ये क्वेश्चन कई तरह से सॉल्वेबल है, ये इसका एक तरीका है सॉल्व करने का। यहाँ पर कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है, यहाँ पर वैल्यू ऑफ फंक्शन जो आ रही है, यहाँ फंक्शन ऑफ z एक कांस्टेंट फंक्शन है, function of z is equal to 1। अगर मैं z की जगह 0 डाल देती हूँ तो उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, 1 डाल देती हूँ कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इसमें हमें फंक्शन में z की वैल्यू कांस्टेंट दी हुई है, और अगेन ये एक क्वेश्चन, एक जो पॉइंट है वो आउटसाइड है, इस कारण से जो पूरा फंक्शन है ये एनालिटिक हो गया है, तो इस वजह से भी ये इंटीग्रल 0 हो गया। Finally we get 2 pi I as our answer. अगले वीडियो में मैं आपको कॉशीज जनरलाइज्ड इंटीग्रेशन फार्मूला बताऊंगी। Thanks for watching this video.